नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कनिष्क के समय में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किस प्रकार से हुआ था इसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि कनिष्क के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले पढ़ चुके हैं, कुषाण वंश के बारे में भी पढ़ चुके हैं। तो आप प्लेलिस्ट में कनिष्क और कुषाण वंश के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स को भी ये इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो यदि कोई भी हमारे वीडियो में गलती हो, कमी हो, तो आप कमेंट, कमेंट बॉक्स में इसको हमें बता सकते हैं कमी को। और यदि आपको और कुछ चाहिए तो वो भी बात आप बता सकते हैं। अतः इस प्रकार से हमने ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है। तो चलिए पढ़ते हैं कनिष्क के समय में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार, ठीक है। कुषाण साम्राज्य मध्य एशिया से पूर्वी भारत तक फैला था। इस विस्तृत प्रदेश में बौद्ध धर्म का खूब प्रचार प्रसार हुआ। ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से ईस्वी सन दूसरी शताब्दी तक की अवधि में भारत के समस्त धार्मिक अवशेषों में बौद्ध धर्म से संबंधित अवशेषों की संख्या सबसे अधिक है। तो हम बौद्ध धर्म से संबंधित काफ़ी कुछ पहले पढ़ चुके हैं, आप वहाँ देख सकते हैं। इस समय बहुसंख्यक चैत्यों एवं विहारों का निर्माण करवाया गया था। प्रथम कुषाण शासक कुजुल कडफिसेस के समय से ही कुषाणों का झुकाव बौद्ध धर्म की ओर हो गया था। भारतीय इतिहास में कनिष्क की ख्याति उनकी विजयों के कारण नहीं अपितु शाक्य मुनि के धर्म को संरक्षण प्रदान करने के कारण है। उत्तरी बौद्ध अनुश्रुतियों में कनिष्क के बौद्ध मत में दीक्षित होने की कथा अशोक के ही समान है। हमें पता चलता है कि वह प्रारंभ में अत्यंत निर्दयी तथा अत्याचारी था, जो बाद में बौद्ध धर्म के प्रभाव से उदार तथा सदाचारी बन गया। किंतु बौद्ध लेखकों के इस प्रकार के विवरण काल्पनिक हैं तथा अपने धर्म की अतिरंजना करने के उद्देश्य से गढ़े गए हैं। कनिष्क के सिक्कों तथा पेशावर के लेख के आधार पर ऐसा प्रतीत होता है कि वह अपने शासन के प्रारंभिक वर्षों में ही बौद्ध हो गया था। उसे बौद्ध धर्म में दीक्षित करने का श्रेय सुदर्शन नामक बौद्ध आचार्य को दिया जाता है। पेशावर में प्रसिद्ध चैत्य का निर्माण करवाकर उसने बौद्ध धर्म के प्रति श्रद्धा भाव प्रकट किया था। कनिष्क ने बौद्ध धर्म का प्रवेश तो सम्राट अशोक के काल में ही कर लिया था। पश्चिमोत्तर सीमा में हिंदुकुश पर्वत पार कर अफगानिस्तान तथा बैक्ट्रिया के मार्ग से बौद्ध प्रचारक कासकर, समरकंद, टेरिम घाटी होते हुए संपूर्ण मध्य एशिया में फैल गए थे। कुषाणों ने इस कार्य को आगे बढ़ाया। मध्य एशिया के साथ भारत का घनिष्ठतम संबंध कुषाण काल में ही स्थापित हुआ। इसी समय महायान बौद्ध धर्म के प्रचारक अपना संदेश तथा धर्म ग्रंथों के साथ वहां पहुंचे। कनिष्क के मध्य एशिया में अनेक विहार, स्तूप तथा मूर्तियों का निर्माण करवाया था। ठीक है। तजाकिस्तान से मिली बुद्ध की विशालकाय मूर्तियां तथा अवशेष ये स्पष्ट करते हैं कि कनिष्क के समय अर्थात प्रथम शताब्दी ईस्वी में बौद्ध धर्म उन प्रदेशों में फैल चुका था। कासकर, खोतान, कूची, यारकंद, कड़ा शहर, तुरफानर तुरफानर आदि में अनेक विहार थे, जिनमें हजारों भिक्षु निवास करते थे। यहीं से बौद्ध प्रचारक चीन गए। चीन में बौद्ध धर्म का प्रवेश पैंसठ ईस्वी में हन सम्राट मिंग ती सत्तावन पचहत्तर ईस्वी में जो था में हुआ। हन शासक कुषाण राजाओं के समकालीन थे। चीनी इतिहासकारों के अनुसार मिंग ती ने बौद्ध धर्म की ओर आकर्षित होकर अपना दूत भारत भेजा था, जो अपने साथ बौद्ध साहित्य, मूर्तियां तथा काश्यप, मातंग एवं धर्मारण्य जैसे बौद्ध विद्वानों को लेकर चीन पहुंचे थे। उनके निवास के लिए चीनी शासकों ने प्रसिद्ध श्वेताश्वर विहार का निर्माण करवाया था। भारत से बौद्ध धर्म से संबंधित पांडुलिपियां, चित्र आदि वहां ले जाए गए। कनिष्क के शासनकाल में कश्मीर के कुण्डलवन नामक स्थान में बौद्ध धर्म की चतुर्थ संगीति का आयोजन किया गया था। उसकी अध्यक्षता प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुमित्र ने की थी तथा अश्वघोष उसके उपाध्यक्ष बनाए गए थे। तो बौद्ध संगीतियों के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। इस संगीति में बौद्ध त्रिपिटकों के प्रमाणिक पाठ तैयार हुए तथा विभाषा शास्त्र आदि बौद्ध ग्रंथों का संकलन किया गया। इसमें लगभग 500 विद्वान भिक्षुओं ने भाग लिया था। कनिष्क के समय में बौद्ध धर्म दो संप्रदायों में विभक्त हो गया था, हीनयान और महायान। कनिष्क ने बौद्ध धर्म की महायान शाखा को ही राज्याश्रय प्रदान किया तथा स्वदेश एवं विदेश में उसका प्रचार प्रसार किया। कनिष्क ने बौद्ध धर्म को अपनाया, लेकिन वह अन्य धर्मों के प्रति भी सहिष्णु था। उसके सिक्कों पर बुद्ध की आकृतियों के अलावा यूनानी, एलमी, मिथ्री, जरथुस्त्री तथा हिंदू देवी देवताओं की आकृतियां भी उत्कीर्ण मिलती हैं। इनमें आइसो शिव, मीरो ईरानी मित्र सूर्य, माओ चंद्र, नाना सुमेरियन मातृदेवी, हेलियोस तथा सेलेनी यूनानी सूर्य तथा चंद्र उल्लेखनीय थे।
कनिष्क के उत्तराधिकारी हुविष्क के काल में भी अन्य धर्मों के साथ साथ बौद्ध धर्म की भी प्रगति होती रही। उसके शासनकाल के सैंतालीसवें वर्ष में अंकित एक बौद्ध स्तंभ लेख से पता चलता है कि जीवक नामक भिक्षु ने हुविष्क के बौद्ध विहार को दान दिया था। इक्यावनवें वर्ष के वर्धक लेख में शाक्य मुनि की धातु मंजूषा स्थापित किए जाने का वर्णन है। वासुदेव के काल में भी इस धर्म की उन्नति हुई। मथुरा से प्राप्त सड़सठवें वर्ष के लेख में महासंघिक आचार्यों के लिए एक बुद्ध प्रतिमा बनवाने का उल्लेख है। इस प्रकार स्पष्ट है कि यवन शक कुषाण राजाओं के काल में बौद्ध धर्म उत्तर पश्चिम तथा देश के अन्य भागों में काफी लोकप्रिय हो गया था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने कनिष्क के बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे भी हम आपको इसी प्रकार के वीडियो दिखाते रहेंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।